छोटी जाती से होने की सजा, मा के अन्तिम संस्कार के लिए नहीं मिले चार कंधे, अकेले ले गया बेटा, ओडिशा में एक शक्स को छोटी जाती का होने की ऐसी सजा मिली, जिसे सुन कर हर कोई चौक गया, दरसल बेटे के मा की मोत हो गई थी, इस पर उसने पडोसियों की और से धरम और जाती के भैदवाव को निम्टाने की लाख बाते की जाती हो लेकिन हकीकत तो यह है कि जाती को लेकर होने वाला भैदवाव कभी खतम नहीं हो पाया है और रिशा के कोरापुट जिला से जातिवाद को लेकर भैदवाव का एक बेहद श्रमनाक मामला सामने आय मंगला ने अपनी मा की मोत पर अंतिम संसकार के लिए गरामिनों से मदद की कुहार लगाई गरामिनों ने छोटी जाती काताना दे कर अंतिम संसकार में मदद करने से इंकार कर दिया मंगला लाचार होकर मजबूरन पत्नी के साथ मिलकर अपनी मा को कंधा दिया और अंतिम संस्कार गिया छे महीने पहले मंगला परजा ने गाउं के पडोस में दूसी जाती के घर में खाना खा लिया जिसके बाद गरामीनों ने मंगला परजा और उसके पूरे परिवार को गाउं से बाहर कर दिया परजा को गाउं से बाहर रहने के कारण काफी चिनोतियों का सामना करना पड़ा मंगला ने आज तक को बताया कि दोसी जाती के घर में खाना खाने के कारण हमें छोटी जाती बताकर गाउं से बाहर कर दिया था मेरी माखी मोत के बाद मैंने गाउंवालों से अंतिम संस्कार में मदद करने की कुहार लगाई लेकिन लोगों ने छोटी जाती कहकर केवल ताना मारा और मदद करने से मुऊ मोड दिया। मंगला ने कहा कि मैंने और मेरी पत्नी ने माख़े पार्थी शरीर को कंदा दिया। और शम्शान पर ले जाकर अन्तिम संसकार किया। मंगला ने नम आखों से कहा कि मुझे दूसी जाती के घर में खाने खाने की सजा मिली। स्थानिय अंचल अधिकारी शुरेश पटनायक ने आज तक से कहा कि इस घटना की पूरी जानकारी अभी मेरे पास नहीं है। मुझे जानकारी मिली है कि मृतिक महिला का बेटा मंगला परजा को समाज से बाहर किया गया था। स्थानिय लोगों के साथ बाचीत कर इसका हल निकला जाएगा। साथ ही परशाशन की और से मंगला परजा को आर्थिक मदद परदान किया जाएगा। हर ताजा अपडेट पाने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें।